अस्सलामुअलैकुम, welcome to top Kuwait news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज कुवैत की अहम तरीन खबरों को शामिल करेंगे। कुवैत में रहने वालों के लिए अहम न्यूज़ आई है। जलीब में रहने वाले गैर मुल्कियों के लिए और जो अफराद रेजिडेंसी को रीन्यू करवाना चाहते हैं उन तमाम के लिए भी अहम न्यूज़ आई है। और इसी तरह एक और ख़बर को शामिल करेंगे। कुवैत में मौजूद कुछ लोग ऐसे हैं को फर्स्ट जनवरी 2021 के शुरू होने से पहले अपना काम कर लेना चाहिए, वरना उनको फ़ाइन भरना पड़ेगा। ये कुवैत हुकूमत की जानिब से ऐलान हुआ है। इसलिए कुवैत की तमाम खबरों से बाखबर रहने के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कुवैत की खबरों का सिलसिला। कुवैत की सबसे पहली खबर को शामिल करते हैं। जलीब में तकरीबन 550 फैमिलीज़ की बिल्डिंग्स हैं, जिन में काफ़ी अफराद ऐसे हैं जिन्होंने अपनी बिल्डिंग्स को रेंट पर दिया हुआ है, जहां पर बैचलर अफराद रहते हैं और काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनको शॉप्स चलाने के लिए बिल्डिंग्स के अंदर रेंट पर दे रखी हैं। मगर हुकूमत ने कहा है कि बहुत से ऐसे गराज हैं जिनकी वजह से रश होती है कुवैत में, जो रेंट पर दिए हैं या फिर जो बैचलर लोगों को बिल्डिंग रेंट पर दी दे रखी है, जिसकी वजह से ये लोग काफ़ी बड़ी तादाद में कुवैत में रहते हैं और इस वजह से काफ़ी मसला और रश हो रहा है, जिसकी वजह से हुकूमत का कहना है कि जो कुवैती मालिक हैं अगर वो बिल्डिंग्स को खाली नहीं करवाते हैं तो ये जो बिल्डिंग्स हैं ये सभी बिल्डिंग्स सरकारी हैं और हुकूमत ने इनको दे रखी हैं, तो वो उनसे वापस भी ले सकते हैं। अगर ऐसा ही सिलसिला चलता रहा तो, क्योंकि हुकूमत ने ये फ़ैसला लिया है कि जल्द ही यहाँ से ये रश को ख़त्म करना होगा, क्योंकि जो फैमिलीज़ हैं उनको आने जाने में काफ़ी दुश्वारी होती है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। के बायस जलीब के अंदर काफ़ी क्राइम भी होते हैं, क्योंकि जलीब के अंदर जो फैमिलीज़ रहती हैं जानिब से काफ़ी शिकायत मिलती रहती हैं और इनकी शिकायत मिलने की वजह से ये कदम हुकूमत उठा रही है। हैं अगली खबर की जानिब, जो कि अथॉरिटी ऑफ मैन पावर की तरफ से ये ऐलान किया गया है, जिन अफराद का अकामा 12 जनवरी 2021 से एक्सपायर हो जाता है उनको इकतीस दिसंबर से रीन्यू करवा लेना चाहिए, वरना उनके ऊपर गरामा लगाया जाएगा। अगर किसी भी गैर मुल्की का अकामा इकतीस दिसंबर 2020 से लेकर 12 जनवरी 2021 के दरमियान में ख़त्म होता है तो इन पर फिर गरामा लगाया जाएगा। ये इस वजह से हो रहा है क्योंकि नए साल में 12 जनवरी 2021 तक जो अकामा रीन्यू करने का काम जो है वो बंद रहेगा। मज़ीद बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। कुवैत में डोमेस्टिक वर्कर के साठ हज़ार राशन कार्ड को कैंसिल कर दिया गया है क्योंकि वो कुवैत में मौजूद नहीं है। अगली खबर जो है वो ये है कि ओमान ने अपनी फ़्लाइट्स को दोबारा से खोलने का फ़ैसला कर दिया है और फ़्लाइट्स को दोबारा बहाल किया जा रहा है उनतीस दिसंबर से। थी आज की अहम तरीन खबरें कुवैत की। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching.